विधान सावा चुनाओ के दोरान बीजेपी ने दावा किया था अपने घोषडा पत्र में डाला था कि जब हमारी सरकार आएगी तब सभी गाउं में चिकिस्सा सुविधा को बेहतर किया जागा जो भी CSC होंगे PSC होंगे उनको आधुनिक किया जागा जो भी प्रसवग्री होगा वो modern बनाया जागा दवाओ की उपलगतर आएगी डॉक्टर की तैनाती की जाएगी पेरामेडिकल स्टाफ होगा अंतिम व्यक्ति तक स्वास्त का लाब पहुचेगा जी हाँ पंचायत लाइब में आज का यही मुद्दा है कि स्वास्त निती और लोग उसका लाब हम इस समय रहमतनगर गाओं में हैं वहां के लोग हैं मौजूद हैं उनको केतना बहतर स्वास्त लाब मिलता है यह पंचायत लाब में मुद्दा उठाएंगे हमारे साथ लोग बैठे हुए हैं जो स्वास नीती को जानते हैं स्वास बहतर स्वास चाहते हैं कि उनके घर में कोई बिमार ना पड़े बिमार पड़े तो उसको बहतर चिकिसा सुविधा मिले हमारे साथ लोग हैं उनसे हम जानेंगे आप बताइए बीजेपी की सरकार आई तब उसने कहा था कि मौडरन पीसी किसी को दिक्कत नहीं होगी घर घर डॉक्टर जाएग होते हैं दूसरी बस सबसे बड़ी समस्या है कि यहां पर प्रसूती महिलाये जाती है वो जो अल्टरा सउण चलता है कि अलहपते में दो दिन चलता है परड़े की कान यह है कि कम से कम 30-40 और परड़े यूँ पैदल दोड़ती है और प्राइबेट में जो है इलाज अपना लिख देते हैं अल्टा साउंड मसीन पर जो डाक्टर बैठते हैं कि वह दो दिन तेनात रहते हैं हमने कई बार चिट्थी भी लिखी लग है इस पर कभी गौर ही नहीं किये दवाईयों के दवाईय जो देते हैं पैरा सुटा माल और यह जो है छोटी मोटी दवाईय जो इस तरह चलाते हैं जो लब बड़ी दवाईय है वह वाजार में बेच देते हैं लोग यही यहां की समस्याइं हैं और जितने छोटे- जो है सामदाएक स्वास्तकेन जो जगे-जगे गाउं में बने हैं वहां तक तो इस्टाब पहुंचता ही नहीं एनम जाती ही नहीं सेंटर पे आखिरकार जो दूर दराज की औरते हैं उनको यहां सामदाएक स्वास्तकेन दवरना पड़ता है कई सेंटर कम से कम 20-25 सेंटर यहां पर उसाइंगंची विकास खंड में बने हुए लेकिन सब पर इस्टाब नदारत है वहां पर दवाई भी नहीं है और ना वहां पर कोई सुबदा मिलती हैं को आप बताहिए आपकी तबियत अक्सर खराब रहती हो गी जो सरकार ने दावा किया था कि अंतिम व्यक्त आप बताइए कि सरकार ने दावा किया था कि हर घर में डॉक्टर जाएगा एनम जाएगी जो जो भी बीमार होगा उनको जागरूप करेंगी अगर उनकी तब यह ज्यादा खराब है तो उनको पीसी या सी ले जाएगा ऐसा कुछ देखने को मिलता है आपके गाउं में कोई डॉक्टर आया कि हमारे गाउं ऐसा कोई डॉक्टर नहीं आया तो बहुत सरकारी अस्पताल में जाते हैं आने तो वहां दवा करबर देते फैदे ही नहीं करता है सरकार ने कहा था कि अंतिम व्यक्ति तक चिकिस्टा सुविधा पहुंचाएंगे जो भी इलाज होगा वो सरकारी अस्पताल में होगा उसका मुफ्ती इलाज होगा हमारे साथ कुछ लोग और हैं उनसे हम जानते हैं आप बताईए आप कि यहां कोई डॉक्टर आता है आप दवा नपानी कुछ दीन है सरकार ने तमाम यह उजनाय चलाई है किसी ओजना को बताने के लिए कोई अधिकारी कर भी पहुंचा है कोई अधिकारी नहीं आता है कोई आते नहीं कि इसे का बता दी कोई डाक्टर ना कोई अधिकारी कोई करमचारी भी नहीं हाँ तक आता है कि इस पेसizer कज ले जाएं मगर वहां कारते से कुई इलाज नहीं होता है आज नहीं एक्सराओन होते हैं मरत वहां वह सो रुपिय पचास रुपिय लेकर करते हैं बाकि जो अअज नहीं कल आना कल नहीं करस्वआ ना हो चक्कर वहां के कार्ठे रहते हैं सरकार कहती है कि हम सभी गावं में किस्टा सिवीर केमप कि और इनसे हम जानते हैं कि तो लिए रिदा करी कि उजना चलाती है वह परीका क्राष कितना साथ yum एम प dell ौक है कि एक अवाব कि पूरी दी जाती है लेकिन काम उतना नहीं ले पाता है यह आरूप लगता रहा है बीजेपी सरकार ना कहा कि हम तंखवा भी देंगे और काम भी लेंगे जब आप सरकार बनवाते हैं तब सबसे ज्यादा क्या उम्मीद करते हैं कि क्या चीज बेहतर हो सरकार से तो उम्मीद यही लगा जाती है कि जनता को हर तरह की सुविधाय मिले और उनका जो है सफली लाज हो यानि जो भी समंध्य सरकारी सुविधाय है वो सब जनता को मिलनी चाहिए और जनता इसलिए जो है उत्तम सरकार चुनती है लेकिन फिर भी उसका जो है यह सरकारी आधिकारी हैं, ये जनता का सूसर करते हैं जो सूरी द१ करते हैं यहां का अभी देखा गया है देखा नहीं बलकि मेरे उपर बीट रहा है ये लेकपाल इतना भष्ट है जिसकी कोई सीमा ही नहीं अबैत कप्जा करवा रहा है लेकपाल मेरी एक साल से हैसियत प्रमानपत्र को मैंने दिया था आज तक उसने पैसे के कारजो है नहीं कि अच्छा सुविधा पे भी बीजेपी ने दावा किया था कि अंतिम व्यक्तित तक बेहतर चिकिसा सुविधा लाएंगे डॉक्टरों की तैना तो यहोगी पेरा मेडिकल स्टा टा को लिगए अद्धकारी और कर्मचारियों की वजल्द से साक्ता है और होना चाहिए लेकिन उसका दूरपियोग सरंकारी एलकार को सुविधा नहीं देने रहे है इसलिए क्यों को मनी राम से भी हो रहे हैं उनको पैसा चाहिए ठाही मेरा काम हो न चाहिए मेरा काम होगा, लेकिन नहीं, अगर पैसा मेरे पास नहीं, गरीब जन तक पास पैसा नहीं है, तो उसका काम नहीं होगा, लेटिन बन नहीं है, पीला इंटा लग रहा है, क्यों? सरकार पीला इंटा पैसा दे रही है, मानक की हिसाब से मसाला नहीं बन रहा है, लेटिन जो ब अगर आपके गाउं में भी बीमारी होती होगी तो आप क्या लेके जाते हैं जब चाहिए पीएसी पर आप कितने संतुष्ट होते हैं संतुष्ट यह थो डेक्टर को अपर डिपंड करता है और वहां सरकारी पर जाने पर जो वहां से उपलब्द कराई गई दवाइयां है सरकारी वो तो उनका मानक है वो देंगे अब देखे यह एक कड़ी चुड़ती जा रहे है अब अस्पताल में दवाइयां किस टाइप कि जाने आप कितने संतुष्ट हैं कि आपको आप जब जाते हैं संतुष्टी मिले हमारी तो हमारी जो हमको देख करके देदेंगे दवार मैं कोई डराने धंकाने को उसमें नहीं हूँ लेकिन आजम DB position करके मुध मुद देक करके काम करता है कि कष्ष्टा लोगों का आतो है यह तमाम यतमाम दावे किये गए लेकिन अभी तक कुँछ देखने को नहीं मिल्दी ऑंको संतुष्टी मिल सके कि हम उनका सब्चा सबका विकास में तो बहुत्र जिए रही हैं हमें एक ब्हुतर चिकेसा सुधा मिल लई है थे छाफ मेहें डीधा है हमें बहुतर संक्वां में निया हमारे साथ कुछ और लोग है उनसे बात करता है आप के यह पर पताय पैशा कोई यह बिमारब तक है आप के आपके गाउं में स्वास जाँच के लिए कोई हेल्थ सीवरी लख्या है? कोई डॉक्टर आया हो, तमाम दवाईया लाया हो, लोगों की जाँच कर रहा हो ताकि आप स्वश्थ है, नहीं स्वश्थ हैं, एक सलाँ? आज तक कोई ऐसा सिविर नहीं लगा कि जो जाँ चुबा हुआ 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 जो कि जनता का उसमें कोई भाइदा नहीं आप मानते हैं कि ये भी सरकार पिछले सरकारी की तरह है कि दावे मंच से होते हैं लेकिन दावे पूरे नहीं किये जाते दावे तो सभी सरकारे करती हैं लेकिन अब यहाँ पर अधिकारी लोग क्या करते हैं इसके मिसें में क्या क्या जाए लेकिन हम लोगों को सुविधा कोई मिलती नहीं है हम लोग परिश्रम भी करते हैं कि चलो भाई सरकारी सुग्दा हमको मिले वहां जाओ तो वहां बाइटने वाले लोग डाक्टर वहां से वो भेज देते हैं जाईए मार्केट से बख़़िए और अगर उनको 10-20 रुपे, 50 रुपे की सिंदे दिया तो हो सकता है उनको थोड़ा बहुत फायदे मंदवा मिल सकी वक्त हो चला एक ब्रेक का इसके बाद हम लोटेंगे और गाओं की महिलाओं से बात करेंगे कि वह कितनी संतूष्ट है स्वास्त सेवाओं से परिवार कल्याड की योजनाओं से जो भी मात्रिवंदना योजना है जो भी योजनाय चल नहीं है मैलाओं के लिए उससे वह कितना संतूष्ट है पंचायत लाइब में हम बात कर रहे हैं स्वास्त सुविधाओं की गाओं गाओं चिकिस्था सुविधा कितनी पहुची कितने दाओं पर काम हुआ कितने जो भी योजनाय आई उन पर काम हुआ हमारे साथ रहमत नगर की महिलाएं हैं उन से हम जानेंगे कि जितने भी कारे होते हैं जितनी भी योजनाय आती हैं इन तक पहुचती हैं क्योंकि अस्पताल की सबसे ज्यादा ज़रुवत इनको ही पड़ती है आप बताईए आप अस्पताल जाती हैं कितना संतूष्ट होती है कि अस्पताल में आपको बहतर इलाज मिलता है अपने कभी कि बताया कि हम ठीक नहीं हो पा रहा है चाहे आपको लगा कि हमारे पास ऐसी सुविदा है कि हम ठीक हो जाएंगे आप बताईए आपके घर कोई बिमार पड़ता है तो अब सरकारी एस्पताल जाती है और प्राइबेट तो साहब परावेट से लाएट से लाएट थे हम आपका सरकारी कोई फाइदे नहीं कर दो सरकारी में कोई नहीं फाइदा पर तो क्या कुछ देखने को मिलता है दवा नहीं मिलता या डॉक्टर नहीं मिलता है या सही से इलाज नहीं होता है कोई साहब फाईदे ने परचा लेखे दे हैं न कोई दावा दे है न कोई कुछ बताहीं हैं न कोई कुछ पोली हैं तो मा का औरजें हम बड़ा है जो कोई सवधह नहीं द aí त्वोड़ा नहीं करते हैं तो मोपरशा लेकर का घं़ की सुननए नोसे Questo नहीं जितने अम्छे हैं जहां प्रसव होता है गाउं के लोग किस पर कराने क्या संतुष्ठ है क्या कि जितने क्या है जैसे भी मॉडन कहा गया है कि मॉडन प्रसव कच बनाया जाएगा अब गरीब आदमी गया कि सरकारी में हमको हेल्प मिलेगा वहीं भी चूसती हजार दो हजार वहां खार्चा करिए क्या आपके यहां टीका करण अभियान चलता है बच्छों को टीका लगाया जाता है कित्ते लोग आते हैं सरकारी अस्पताल में आप लोग को मिला कभी आप लोग को मिला कभी बहु क्या मिला जो बच्चा वहां हुआ था अब की तो ले कह रहा है नहीं अंटरे सोन जांच कराने तो पराइबिट कराया है कहें कि मसीन नहीं ठीक है और यहां नहीं वह पाएगा जब आपने वोट डाला था विदान सबाचुनाओं में तब दिमाग में क्या आया था कि हमको बेहतर बिजली पानी सड़क चिकिस्सा सुविधा में कोई बदलाव देखने को मिला पहले के तुलना में नहीं जानते हैं आप बताईए आप एक अस्पताल में जाती है जब सरकारी तो क्या सोच के जाती है कि अधिया का बताई सरकारी अस्पताले जाओ तो पता चला दवाई दी हिं तो कोई फाइदे नहीं तो मतलब जिसे फाइदा नहीं है तो यहाँ हो तिक भाई चलो को वह मा देखाई तो हमा जाओ तो हमा तो खेर पैसा लगाई हो फाइदा हो ज़रूर अच्वरकारी दवा अस्पताला में जाओ पैसा नहीं फाइदा रही कुमने घर्स्याहाइवत मतला बहुए कोई बात नहीं और यह कोई डाक्टर रहता है नहीं और डाक्टर का इजवने वे अधिया असाब हूँ यही कभो कभो हुती हैं तो कोंकाहेक गोदावाई कोंकाहेक दावाई दीन च पास्त में मतलब लिखाए वाला तो यहां लिखिन नहाजनव की आई रहा है तो कि लडिकन काहें लिखिन नहाजनों और तो नहीं आई भी हम जूटकाय गए हमरे सामने नहीं आई हम घर पर नहीं रहे रहे हैं आप बताएं बहुत दिन से रह रहे हैं कोई भी महिला आकर को ये बताई कि शерकारी योजना क्या है कि कबो कोई से पतालगा लैंगी हम या आज हम दभा बांट रहना थिप पेसा भी दिया जाता है सहन भूती बीज दी जाती जाता है दवटी दिया ज旧ा जाता है लेकिन ये सिर्फ कागजों में है या तो सहरों तक ही सीमित होके रहे गया है हमारे साथ कुछ और लोग है जो रहमत नगर गाओं के हैं उनसे हम बात करते हैं आप बताइए आप इतने दिन से गाओं में रह रहे हैं किसी एक योजना का नाम बताईए जो सरकारी होते हैं सच्छू मलब इस बिसे पर कोई ऐसा अधिकारी या करमचारी कोई ऐसा बात नहीं बताता है इसी कि आपको इस योजना से लाब मिलेगा आज तक अभी किसी भी ग्राम सभा में दो चार शे ग्राम सभाओं की बात कर रहा हूं ये तुमान लीजे हमारी ग्राम सभा है ऐसा मैं किसी आदमी या किसी मनुस के सुनने में नहीं है यानि कोई ऐसा ही बात नहीं बताता कि मुझे इस योजना के बारे में बताया कि किसी गाओं में हम लोग भारती किसानी या संगठन चलाते हैं हम बराबर हर गाओं में जाते हैं ऐसा नहीं है लेकिन कोई ऐसा ब करमचारी यहां से लेकर के बिलाक जितने भी करमचारी हैं ऐसी कोई बात नहीं बताता है जिससे हम लोगों को लाग मेलेगा आप बताईए आप नवीवर हैं आपको हमेशा दवा की जरौत पड़ती है या घरवालों को दवा दिलाने जाना पड़ता है तो कितना अंतर पाते हैं प्राइवेट और सरकारी अस्पताल में अब सरकारी से प्राइवल होता अधर जो कोई आदमी जो वहां जो अड़ सरकारी में जो तो 25 चैता यहां नहीं जाओ वहां जाओ यहां तो से बटर होता है कि प्राइवट को दिखाлю ज़्यादा पैसे के लिए पी अगड मैं इक है उसके पास पैसाशाय कर्दा counting पास चाहाई यहां पूरी गाड़ी वहां तक जाती है, आएकि तो उधर से आगी, मगर बहुत कमाती है। कभी की टीकारद्र बियान चलता है। जो घर गर लगुवत कितनी बाहरात है। सरह गाओं में तो वही स्वास्ट केंद रहे चोटा और वही बहुं है जो एंसा बे गाओं में गाओं में सब बता जाती है तो अश्टे अपना पच्छा लेकर। और ऊपोई में जाती है। उसी दिन काम जो भी होता है, टिक्क वागरा है कि यह सब उसी दिन होता है. सरकार नहीं यह कहा था कि पिछले सरकार के तुलना में हमारी स्वास्तनिती सबसे बहता रहा है और हम गाउं गाउं तक पहुच रहे हैं. इसमें क्या सच्छा है? सर्धान मंतरी नरेंद्र मोधी ने कहा था कि दो हजार पचीज तक तक टी वी को मुप्त कर देंगा. उत्तर पर इसमें एक बड़ी संक्याएmir ती और हमशन जानना चाहते हैं कि गाउं में क्या टीबी के रोगी कुछ हैं और कभी कोई इलाज करने आया यहां पर इसार सरकारी डाक्टर वाले करते नहीं जाओं आप मसेन लागे जूटे मुठी लगाएं और इनम हैं लेक्टिया को मेरुवग लेक्टिया कर वह तेद लेके जाओ तो कोई भी वैन यहां पर कभी भी जो टीबी की जाच करने आई हो वह बैजा उतिन नहीं कौने गाउं ने जाती तर बेखो बनोती आप बताएए आप कितना संतुष्ठ हैं टीबी के रोगी सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में आपके गाउं में भी होंगे कभी यहां व मरीज हो और जिसने जो है वहां पर पड़्चा बनवाया हो अस्पाताल गया हो यह जवाब उसी वही दे सकता है आप गाउं के सम्मानित विकती हैं कभी आपके पास तो लोग आते होंगे कोई फरियाद लेके कि हमें यह दिक्कत इसको solve करिये मेरे पास तो कोई नहीं है मेरे पास कोई एसाथ मी नहीं आया अगर मेरे पास आया होता तो मैं वहां तक अस्पिताल तक जरूर पहुचाता है ये हाल है रहमत नगर में चिकिस्सा सुविधा का एक छोटा सा गाउँ है यहां पे चिकिस्सा सुविधा नहीं के बराबर है एनम यहाँ पर इलाज करती है, डॉक्टर मौजूद नहीं होता है, जितने भी प्राथमिक स्वास्त केंद्र हैं, वहाँ पर एक एक आयूस डॉक्टरों की तैनाती की गई है, वहीं आयूस विवाग कहता है कि हम घर घर जाकर लोगों का इलाज कर रहे हैं, परिवार कल्यार जितने भी मीडिया के इनके पास जानकारी आई, उसमें से एक भी सच साबीत नहीं हो पा रहे हैं, हमारे साथ और लोग भी हैं, उनसे हम जानते हैं, आप एक बार फिर बताईए कि क्या दिक्कत आती है, जितने भी ठीका करण अवियान होते हैं, प्रसव की समस्या होती है, उसको लेकर दिक्कत आती है, डॉक्टर के असला देते हैं, कई बार आता है कि डॉक्टर सरकारी हस्पिताल में बैठे होते हैं, उनके पास आप लोग जाते हैं, लेकिन वो आपको प्राइवेट हस्पितल बेज देते हैं, इस तरीके की संख्या कितनी हैं? अब हम बता चुके हैं कि अल्टर सर्ण के इस्तिती है कि परड़े 40-50 अवरते वापस होती हैं, कई बार हम लोगों ने सिकायत की सेमों से भी कहा, कि यहां का अल्टर सर्ण टाक्टर जो है, इसको पर्मानेट कर दीजी, लेकिन दो दिन हफते में बैठता है, दो दिन में जो होते हैं, वोई अल्टर संथ होते हैं, उसमें भी जो एनम को या नर्स जो वहां है, इस्टाप नर्स, उसको अगर 10-20 रुपए दे दिया तो उनका नमर पहले लग जाता है, बाकी सब को यह पाईदल वगा दिया जाता है, यह इस्तिती है, अगर कोई विरोध करता है, तो उसी जात सुनी नहीं जाती है, एक्सरे मसीन जो है, बिल्कुल यहाँ पर अगर कोई एक्सरा कराता है, ँसमें कोई मर्ज आती ही नहीं, डाक्टर बाहर भेज देते है एक्सरा के लिए, उनका कमीशन तय है, जो प्राइबट पैथा लोजी हैं, उन पे भेजते हैं, ज हुआ करने दो तो इस तरह हुआ रहा है कमिशन बाजी होती 40 पर्षन तक प्राइबेट अस्पताल के जो डाक्टर है प्राइबेट नर्सिंग होम फोले हुए है 40 पर्षन एक विक्त को कमिशन देते हैं और ये काम कमिशन बाजी का करती है यहां कि आसाब हो प्राइबेट अस्पतालों में जाकर के बता चुके हैं पकड़वा चुके हैं लेकिन ले देकर आपका भी यही कहना है कि जिस तरीके से अन्य सरकारों में काम हुआ उसी तरह की इस सरकार में स्वास्तुविधा दी जा रही है उसमें कोई बदलाओ देखने को नहीं मिला केवल पेपर बाजी पेपरों में यह कर रहें वो कर रहें इन लोगों के पास केवल मंदिर मजिद अच्चितरकूत जो दिहा इसके अलावा स्वास्त और जो है जो जमीनी विजान चलते हैं घरेलू विजा चलते हैं इसके समन्द में कोई अधिकारी सुनता नहीं पुल मिलाकर ग्रामिडों का दर्द है कि हर बार विधान सभा चुनाओ लोग सभा चुनाओ में एक अच्छी सरकार चुनने के लिए एक स्वस्त मन्द से यह ओड देते हैं लेकिन वह भासर मंज तकी सीमित रह गया अधिकारियों ने उस पर कोई भी अमल नहीं किया नहीं सत्रक्ता दिखाई कि गाउं गाउं जाकर वह लोगों को योजनाओं से रूबरू कराएं इस तरह का दर्द और भी गाउं में हैं लेकिन रहमत नगर का ये दर्द सरकार को सोचने के लिए सवाल खड़ी करती है कि इस तरह का दर्द और गाउं में न हो और अभी देड़ साल की सरकार हुई ये साड़ तीन साल का कारेकाल बचा हुआ है उस कारेकाल में ऐसा कुछ क वेज़ाने हुए सुने के हमारे प्रदेश में सबसे बेहतर स्वास्टी किस्सा सुविधाय मिलती हैं। वेडियो जनलिस पाउन के साथ आउनी समा लाइब टूडेय लखनो। प्रदेश में सबसे बेहतर स्वास्टी किस्वास्टी किस्सा सुने किस्वास्टी किस्वाइब टूडेय लग मिलती हैं।